City Home News देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ प्रियर राश्टू वित मंत्री निर्मला सीता रमण ने आज साल 2024 के लिए मोधी सरकार की दूसरे कारेकाल का अंतरिम बजट पेश किया इस दोरान वित मंत्री ने सरकार की उपलंधिया गिनवाई बजट के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने देश को संबोधित किया प्याम मोधी ने कहा कि आज का ये बजट अंतरिम बजट तो है लेकिन ये समावेशी और इनोवेटिव भी है ये बजट विक्सित भारत के चार स्तंब, युवा, गरीब, महिला और किस्सान सभी को सशक्त करेगा प्याम मोधी ने पेश हुए बजट को देश के भविश निर्मान का बजट बताया तो समसद में वित मंत्री निर्मला सिता रमण ने आज अंतरिम बजट पेश किया तो वही निर्मला सिता रमण ने 2024 स्पीच में Taxation में कोई बदलाव नहीं करने का प्रस्ताव किया सीतर अमर्ण ने इंपोर्ट ड्यूटी इसमें डारेक्ट और इंडारेक्ट की टेक्स के लिए मुझूता टेक्स रेट्स बनाये रखने का प्रिस्ताफ दिया है अब इस बज़ट भाशन पर प्रधान मंत्री निरेंदर मोद्ी ने कहा कि यह बजट विक्सित भारत अपने संबोधिन में कहा कि यह अंत्रिम बजट इसमावेशी और नववनवेशी है इसमें निरंतरता का भरोसा है कि विक्सित भारत के सभी 4 स्थम्बो युवा, गरीब महिला और किसान को उसे शक्त बनाएगा ये बजट 2017 तक भारत को विक्सित रास्ट बनाने की गारंटी देता है उन्होंने आगे कहा कि हम एक बड़ा लक्ष तैक करते हैं, उसे प्राप्ट करते हैं और फिर उसे भी बड़ा लक्ष अपने लिए तैक करते हैं गाओं और शहरों में गरीबों के लिए हमने चार करोड से अधिक घर बनाए और अब हमने दो करोड और घर बनाने का लक्ष रखा था अब इससे बढ़ा कर टीम करोड कर दिया है मैं निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को बढ़ाई देता है तो यह बाते जो है आज प्रधार मंतिर नेलेंद्र मोधी ने अपने संबोधत में देश्वास्यों को बताई और वही निर्मला सितारमन को जो है बढ़ाई देती लेकिन यह बजेट इंक्लूजीव और है यह बजेट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा गरीब महिला और किसान सभी को एमपावर करेगा निर्मला जी का यह बजेट देश के भविश्के निर्मार का बजेट है इस बजेट में 2047 के विक्सीद भारत की नीव को मजबूत करने की गारंटी है मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों इस बजेट में युवा भारत की युवा आकांग्शाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्भ है बजेट में दो महत्वपूर्ण नीने ले गए है रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुपिय का फंड बनाने की गोशना की गई है बजेट में स्टार्ट अप्स को मिलने वाली टैक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है साथियों इस बजेट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए केपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारा लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुपिय की एतिहासिक उंचाई दी गई है अर्थ साथियों की भाशा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पोर्ट है इससे भारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्टरकर के निर्मार के साथ ही युवंगों के लिए अंगिनित रोजकार के नए अउसर पैयार होंगे बजेट में बंदे भारत स्टेंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बनाकर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया है इसे देज के अलग-अलग रेल रूट पर करोडों यात्रियों में आराम दाय कि आत्रा का अनुभव बढ़ेगा साथ्यों हमें बड़ा लक्ष ताय करते हैं उसे प्राप्त करते हैं और फिर उससे भी बड़ा लक्ष अपने लिए ताय करते हैं गरीबों के लिए हमने गाओं और शहरों में चार करोड़ चे अधिक घर बनाए अब हमने दो करोड़ और नए घर बनाने का लक्ष रखा है हमने दो करोड़ महिलाओं को लगपती दीदी बनाने का लक्ष रखा था अब इस लक्ष को बढ़ाकर तीन करोड़ लगपती दीदी बनाने का कर दिया गया है आईश्मान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की है अब आंगनवाड़ी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा साथियों इस बजेट में गरीब और मद्दमबर को एमपावर कर दे उनके लिए आएके नए आउसर बनाने पर भी बहुत जोड दिया गया है रूप्टॉप सोलर अभ्यान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप्टॉप के माद्दम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी इतना ही नहीं सरकार को अतिरित बिजली बेज कर लोगों को 15 से 20 हदार पतिवर्ष की आए भी होगी और हर परिवार को होगी साथियों आज जिस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है उससे मद्दमबर के करीब एक करोर लोगों को बड़ी राहत मिलेगी पिछली सरकारों ने सामान्य मानवी के सिर पर दसकों से ये बहुत बड़ी तलवार लटका कर रखी थी आज इस बजेट में किसानों के लिए भी बहुत महत्पवाँ और बड़े निर्ड़े लिए गए नेनो डियेपी का उप्योग हो पशुओं के लिए नई योजना हो पी एम मत्स संपधा योजना का विस्तार हो और आत्मन निर्भर ओयल सीड़ भ्यान हो इससे किसानों की आय भड़ोगी और खर्च कम होगा मैं एक बार फिर सभी देश वास्यों को इस अइतिहासिक बजेट के लिए शुब कामनाय देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद